प्रणाम सदगुरु। शिव भजन है चाँद आत्मा का प्रकाश, अंतरतम में जगमग करता। माजी द्वारा गाए गए इस भजन में काव्य की उपमाएँ किस ओर संकेत करती हैं? भगवान शिव की दृष्टि किस प्रकार उजागर करती हैं? कृपया समझाएँ।
है चाँद आत्मा का प्रकाश अंतरतम में जगमग करता। है चाँद आत्मा का प्रकाश अंतरतम में जगमग करता। है डमरू अनहद का प्रतीक, है डमरू अनहद का प्रतीक, दिन रात चेतना में बजता। ओंकार बिन गोविंद का, ओंकार बिन गोविंद का, ओंकार बिन गोविंद का अनुमान क्या करे? गुरु के बिना अनुसंधान क्या करे? भोले के वेश का, भोले के वेश का कोई बखान क्या करे? गुरु के बिना अनुसंधान क्या करे?
प्यारी पंक्तियाँ हैं। है चाँद आत्मा का प्रकाश। एक प्रकाश तो बाहर है, हम सब जानते हैं। सूरज से, चाँद से, तारों से, बिजली से, दीपक से मिलता है। कोई ईंधन उसके पीछे होता है, कोई स्रोत होता है। एक प्रकाश हमारे भीतर भी है। वह सूरज की रोशनी जैसा नहीं, बल्कि चांदनी जैसा है। तो भगवान शिव के माथे पर जो चंद्रमा है, वो एक सिंबॉलिक, एक पोएटिक सिंबल है, प्रतीक है कि भीतर अपनी आत्मा का, चेतना का प्रकाश है। ध्यान में डूबकर हम उसे जाने। अंतरतम हमारा जगमग है, भीतर अंधेरा नहीं है। हाँ, आरंभ में जब कोई व्यक्ति ध्यान करने बैठता है, उसे ऐसा ही लगता है कि सब अंधेरा है, घनघोर अंधेरा। लेकिन अगर वो चुपचाप, मौन, शांत, सजग होकर देखता रहे, देखता रहे, देखता रहे, धीरे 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 भीतर का प्रकाश दिखाई पड़ना शुरू होता है। ये लगभग ऐसे ही है जैसे मई जून के महीने में कड़क धूप में कोई व्यक्ति सड़क पे घूम रहा हो और फिर अपने घर के भीतर आए तो पहले तो ऐसा लगता है घर में अंधेरा है, बाहर इतनी तेज प्रखर धूप थी, उसकी तुलना में अंधेरा है रिलेटिवली, सापेक्ष रूप से। लेकिन जब हम घर में भीतर आके बैठ जाते हैं, तीन चार मिनट लगते हैं हमारी आंखों को एडजस्ट होने में, फिर सब दिखाई देने लगता है। एक्चुअल अंधेरा नहीं था। ठीक ऐसा ही ध्यान में होता है जब हम अपने अंतरतम में, अपने भीतर चेतना के घर में पहुंचते हैं। शुरुआत में लगता है कि अरे यहाँ तो बिल्कुल अंधेरा है, सारे संतजन कहते कि भीतर प्रकाश है। कुछ लोग अंधेरे को देखकर घबरा कर लौट आते हैं, फिर वो चूक जाते हैं, तो फिर बहिर्मुखी हो जाएंगे, अंतर्मुखी नहीं रह पाएंगे। इसलिए ध्यान के साथ धीरज एक अनिवार्य शर्त है। थोड़ा धैर्य रखो, चुपचाप बैठे रहो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो। धीरे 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 एक चांदनी जैसी रोशनी प्रकट होनी शुरू हो गई। तो है चांद आत्मा का प्रकाश, अंतरतम में जगमग करता है, डमरू अनहद का प्रतीक दिन रात चेतना में बसता। वो जो डमरू बजा रहे हैं भगवान शिव, उसको प्रतीकात्मक समझना, हमारी चेतना के भीतर भी एक ऐसी ही ध्वनि हो रही है। Our consciousness is echoing with divine sound. तो बाहर प्रतीक में कैसे बताएं? मूर्तिकार ने बहुत अच्छा किया, चित्रकार ने बहुत अच्छा किया, एक वाद्य यंत्र भगवान को पकड़ा दिया ताकि पता चल जाए कि भगवान के भीतर क्या हो रहा है। वह भगवत्ता का अनुभव, परमात्मा का अनुभव, ओंकार नाथ का अनुभव है। हमारी पांच इंद्रियां हैं, इन पांच इंद्रियों में दो प्रमुख हैं, आंख और कान। अन्य तीन इंद्रियां स्पर्श की, सूंघने की और स्वाद लेने की गौण हैं। ज्यादातर हमारी जीवन ऊर्जा मैक्सिमम आंख से और नंबर दो कान से जाती है। तो जब कोई ध्यानी साधक अपने भीतर जाता है तो उसकी अतीन्द्रिय क्षमताएं खुलनी शुरू होती हैं। जब उसका त्रिनेत्र खुलता है तो भीतर चांदनी जैसी रोशनी दिखाई देती है, और जब उसका तीसरा कान खुलता है, शायद ये शब्द आपने पहले ना सुना हो, लेकिन होना चाहिए, जैसे त्रिनेत्र है वैसे ही त्रिकर्ण भी है। एक और कान है जो भीतर की आवाज सुनता है, वह सूक्ष्म इंद्रियां हैं, या कह लो अतीन्द्रिय ज्ञान, दोनों पर्यायवाची हैं। तो अतीन्द्रिय प्रकाश और अतीन्द्रिय ओंकार की ध्वनि, ध्वनि और रोशनी अपने भीतर सुनाई देती है, दिखाई देती है। अन्य इंद्रियों के अनुभव भी भीतर होते हैं, भीतर दिव्य स्वाद का अनुभव, दिव्य सुगंध का अनुभव और दिव्य स्पर्श का अनुभव भी होता है, लेकिन वे जरा गहराई में डूबने पर होते हैं। लेकिन दिव्य प्रकाश का अनुभव और दिव्य ध्वनि का अनुभव तो बहुत ही आसानी से ध्यानी साधक को हो जाता है। ओंकार बिना गोविंद का अनुमान क्या करे? कोई साधक ओंकार की ध्वनि के बिना जो भी अनुमान करेगा परमात्मा के बारे में वो गलत होंगे। एक किताब है ओशो की, the secret of the secrets, और उसमें ओशो ने कहा है, God is defined as soundless sound. शायद यही एकमात्र वचन है ओशो का जहाँ उन्होंने परमात्मा की परिभाषा की है। अन्यथा जब भी उनसे पूछा गया प्रभु की परिभाषा क्या है, उन्होंने हमेशा इनकार कर दिया, जो विराट है, अनादि है, अनंत है, उसकी परिभाषा कैसे हो सकती है? परिभाषा का मतलब होता है एक छोटी सीमा में बांधना। असीम को कैसे बांधोगे? अनंत को कैसे बांधोगे? तो ओशो ने हमेशा इनकार किया, उन्होंने कभी परिभाषा नहीं बताई। सिर्फ एक बार अपने पूरे जीवन में उन्होंने यह वचन कहा है, God is defined as soundless sound. वह ध्वनि रहित ध्वनि जो अनहद नाद की है, ओंकार की है, वह परमात्मा की परिभाषा है। तो ये प्रतीक साधक के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। इनके सहारे वह अपने भीतर अंतर्यात्रा कर सकता है, समाधि में जा सकता है।
प्रणाम माँ है भाँग खुमारी का प्रतीक, तांडव प्रतीक है मस्ती का। इस चौथे अंतरे का भावार्थ समझाने की कृपा करें।
है भाँग कुमारी का प्रतीक, तांडव प्रतीक है मस्ती का। है भाँग कुमारी का प्रतीक, तांडव प्रतीक है मस्ती का। है जटाजूट तप का प्रतीक, है जटाजूट तप का प्रतीक, त्रिशूल प्रतीक है शक्ति का। गंगा के बिना कोई, गंगा के बिना कोई, गंगा के बिना अमृत पान क्या करे? गुरु के बिना अनुसंधान क्या करे?
भोले के वेश का, भोले के वेश का कोई बखान क्या करे? गुरु के बिना अनुसंधान क्या करे?
है भाँग खुमारी का प्रतीक, तांडव प्रतीक है मस्ती का। भाँग सुनकर ये मत समझ लेना कि बाहर की भाँग है। बाहर के भाँग की चर्चा नहीं है। भगवान शिव के बारे में जब कहा जाता है कि भाँग उन्हें पसंद है तो ये भाँग जो है वो भीतर जो ऊर्जा अंतर्गामी हो गई है, उस ऊर्जा से, उस ध्यान से पैदा हुई है। ये एक एक नशा, एक दिव्य नशा। अभी स्वामी जी बता रहे थे ना अतीन्द्रिय अनुभव के बारे में, तो ये अनुभव है खुमारी का अनुभव, ये भी अतीन्द्रिय अनुभव है। जब हमारी ऊर्जा स्वयं की ऊर्जा स्वयं पर लौटती है, खुद पर लौटने से जब सोम चक्र पर यह ऊर्जा पहुँच जाती है, जहाँ हिंदू चोटी रखते हैं, तो ये खुमारी पैदा होती है। इस खुमारी में, इस दिव्य नशे में जो मस्ती आती है, उससे जो नृत्य निकल रहा है वह तांडव उसका प्रतीक है, मस्ती का प्रतीक है। लेकिन इसके लिए है जटाजूट तप का प्रतीक। जटाजूट एक तप से गुजरना होगा। ये मस्ती ऐसे ही नहीं आएगी, जिसके लिए कि नानक कहते हैं, नाम खुमारी नानका चढ़ी रहे दिन रात। ये मस्ती ऐसे ही नहीं आएगी, एक तप से गुजरना होगा, अपनी ऊर्जा को तप से गुजारना होगा, साधना से गुजारना होगा। भगवान महावीर ने बारह तप का वर्णन किया, छह बाह्य तप, छह अंतर तप। भगवान शिव ने साधनाएँ दी हैं कि कैसे हम इस तप से गुजरें, और फिर इस तप से गुजरने के बाद जो एक हमारे भीतर जो ऊर्जा पैदा होती है, उस ऊर्जा, वो जो त्रिशूल है, उस ऊर्जा का प्रतीक है, उस शक्ति का प्रतीक है त्रिशूल। जैसे पदार्थ को तोड़ो तो इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन, ये तीन तीन चीजों में टूट जाता है। एक जो शक्ति है वो क्रिएटर है, दूसरी शक्ति जो संभालने वाली है, संरक्षक है, तीसरी शक्ति जो विध्वंसक है। एक न्यूट्रल है, एक विध्वंसक है, एक क्रिएट कर रही है। तो ठीक ऐसे ही ये तीन शक्तियाँ शक्ति का प्रतीक है। ये जो भीतर पैदा होती है हमारे, इसे तीन, ये त्रिशूल से दर्शाया गया है। और गंगा के बिना कोई अमृत पान क्या करे? हमारी जो जीवन ऊर्जा, अगर इसको नदी के रूप में देखें हम, तो ये बाहर जा रही है। इसे मिलना सागर से है, लेकिन गलत दिशा में जा रही है। बाहर जब जा रही है तो अमृत नहीं, वहां तो विषपान ही होगा। गंगा को सागर तक जाना होगा, गंगा सागर तक अगर जाना है तो भीतर से आना होगा। जिसको कहते हैं कि हमारी ऊर्जा जो है, जीवन धारा बाहर चली गई है तो धारा है, जीवन ऊर्जा बाहर गई। जब भीतर लौटती तो यही ऊर्जा जो है वो राधा बन गई और इस राधा का कृष्ण से मिलन होता है अपने भीतर के। ठीक ऐसे ही हमारे जीवन की जो गंगा है वो स्वयं की ओर मुड़ती है तो हमारे भीतर जो हमारा अमृत स्वरूप है उसका अनुभव होता है। तब पता चलता है कि हम, हमारा, हमारी कभी मृत्यु होने वाली नहीं। हम जो हैं, हमारा जो वास्तविक स्वरूप है वो कभी नहीं मर सकता। ये शरीर मरेगा, ये मन मिटेगा, लेकिन हम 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 सदा रहेंगे। इस अनुभव का नाम है अमृतपान। ये अमृत स्वरूप, अमृतपान की विधियाँ भगवान शिव ने हमें दी हैं इन प्रतीकों के माध्यम से। इतना ही कहना चाहूँगी।
प्रणाम सदगुरु। भगवान शिव की दृष्टि अन्य दार्शनिक सिद्धांतों एवं धार्मिक धारणाओं से किस प्रकार भिन्न है, कृपया समझाएँ।
अन्य धर्म जिस प्रकार की दार्शनिक धारणाएँ देते हैं, उसको हम अगर हम बांट के देखें, सबसे जो स्थूल प्रकार के धर्म हैं, वे सिखाते हैं मूर्ति पूजा, मंदिर जाना, तीर्थ जाना, नदियों में स्नान करना, पूजा पाठ करना, आरती करना, स्तुति करना इत्यादि इत्यादि, बहुत स्थूल चीज़ें। वो धर्म का बहुत ही बचकाना रूप है। इसके बाद दूसरा रूप है धर्म ग्रंथों का अध्ययन, मनन, कथा, श्रवण, चिंतन, दार्शनिक सिद्धांत, वाद विवाद, तर्क वितर्क, धीरे धीरे वो कुतर्क तक पहुँच जाते हैं और धीरे धीरे लोग अपनी अपनी धारणाओं से इतने ज़्यादा ग्रस्त हो जाते हैं, वे कट्टरपंथी हो जाते हैं, स्वयं को सही मानते हैं, दूसरे को गलत मानते हैं। सारे लड़ाई झगड़े यहीं से शुरू होते हैं। तीसरे प्रकार के लोग हैं जो त्याग कर रहे हैं, संन्यासी हो गए हैं, शहर छोड़ दिया, समाज छोड़ दिया, परिवार छोड़ दिया, जंगल में जाके एकांतवास करने लगे। वो सोचते हैं इससे धर्म की उपलब्धि हो जाएगी, परमात्मा हासिल हो जाएगा। मैं आपसे विनती करके कहता हूँ, ये तीनों ही प्रकार से वह परम तत्व नहीं जाना जाता, ना तो पूजा पाठ से, ना शास्त्रों के चिंतन मनन से, और ना ही समाज से पलायन करके जंगल में एकांतवास से। भगवान शिव हमें जो दे रहे हैं वो कुछ और है। हम जहाँ हैं, जैसे हैं, वहीं रहते हुए हम कुछ विधि का उपयोग कर सकते हैं और वह विधि हमें रूपांतरित कर देगी। तो ना तो हमें अपने माता-पिता, पति-पत्नी, बच्चों को छोड़कर भागना है, न हमें कोई धार्मिक क्रियाकांड करने हैं, ना ही कोई कट्टरवादी सिद्धांतों और फिलासफियों में हमें उलझना है, किसी बात विवाद में पड़ना है। विज्ञान भैरव तंत्र तो अंतर यात्रा की टेक्नोलॉजी है, अपने भीतर कैसे जाएं, ये हमारा तन ही मंदिर बन जाए।
यह शरीर मंदिर स्वरूप हो जाए और हमारा जो मन है वह द्वार बन जाए। ये शब्द जो है ना मंदिर, दो शब्दों से मिलकर बना है, मन और दिर। दिर यानी द्वार, दरवाज़ा। तो जिस मन से हम बहिर्मुखी हुए थे, हमारी जीवन धारा बही थी बाहर, उसी द्वार से तो भीतर आएगी राधा बन के, पलट के। तो मन तो वही होगा, द्वार तो वही होगा। जब हम बाहर की ओर जाते हैं तो हम देखते हैं उस पर लिखा है एग्जिट, निकास द्वार। लेकिन वही तो जगह है जहाँ से हम भीतर लौटेंगे, वहाँ लिखा है एंट्री, प्रवेश द्वार, जगह वही है। तो हमारा मन जो हमें संसार में भटकाता है, ठीक यही मन हमें परमात्मा की तरफ़ भी ले जाता है। तो हमारा शरीर स्वयं एक तीर्थ स्थान है, हमारा मन द्वार है, दरवाज़ा है, मंदिर है, और हमारी अंतरात्मा हमारी प्रयोगशाला है। तो जिस प्रकार वैज्ञानिक प्रयोग करता है एक्सपेरिमेंट, ठीक इसी प्रकार ध्यानी एक्सपीरियंस करता है अपने भीतर। उसका दृष्टिकोण वही वैज्ञानिक वाली जिज्ञासा का है। एक क्वेस्ट, एक इंक्वायरी, मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, ये मेरा होना क्या है, इसको गौर से जरा देखूँ, निरीक्षण करूँ इसका। तो ऐसे व्यक्ति को कुछ मानने की जरूरत नहीं है, बल्कि जानने की प्रवृत्ति उसकी होनी चाहिए। तो अध्यात्म का क्षेत्र अपनी स्वयं की आत्मा है। आज हम जिसे साइंस कहते हैं उसका क्षेत्र बाहर का पदार्थ का जगत है, प्रकृति के नियम है, लेकिन दोनों की टेक्नोलॉजी एक सी है। ऑब्जर्वेशन, निरीक्षण, गौर से हम देखते हैं और तब भेद खुलने शुरू हो जाते हैं। तो बाहर के जगत में वैज्ञानिकों ने बहुत से राज खोज लिए, ठीक ऐसे ही ध्यानियों ने अपने भीतर राज खोज लिए। यह भी एक प्रकार का अन्वेषण है, एक डिस्कवरी है। हाँ, एक छोटा सा फर्क और बता दूँ, बाहर इन्वेंशन भी होता है, भीतर इन्वेंशन नहीं होता। हिंदी में हम एक शब्द का प्रयोग करते हैं खोज, लेकिन उसके दो भावार्थ हैं, एक है डिस्कवरी और एक है इन्वेंशन। समझो कि अभी ये माइक्रोफोन के थ्रू हम बोल रहे हैं, ऑनलाइन आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, कुछ सालों पहले ये टेक्नोलॉजी नहीं थी। जिन वैज्ञानिकों ने इनका निर्माण किया उन्होंने कुछ नया इन्वेंट किया, कुछ नया आविष्कार किया, ये पहले नहीं था। इसको हम कहेंगे इन्वेंशन। और न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम खोजा, आर्किमिडीज ने स्पेसिफिक ग्रेविटी का सिद्धांत खोजा। ये क्या था? ये इन्वेंशन नहीं था, ये डिस्कवरी थी। स्पेसिफिक ग्रेविटी तो सदा सदा से थी और गुरुत्वाकर्षण भी सदा सदा से था और रिलेटिविटी भी सदा सदा से थी। तो आइंस्टीन ने सापेक्षतावाद में नई चीज क्या खोजी? नहीं, नई चीज कुछ नहीं खोजी। पहले हमें पता नहीं था कि ऐसा है जगत का नियम, अब पता हो गया। तो इसको हम कहते हैं डिस्कवरी। पहले कवर्ड थी बात, अब अनकवर्ड हो गई। जैसे हम किसी मूर्ति का अनावरण करते ना, वो कपड़ा हटाया, मूर्ति प्रकट हो गई। मूर्ति पहले से मौजूद थी। भीतर के जगत में डिस्कवरी है। परमात्मा होना हमारा स्वभाव है, हमारी प्रकृति है, तो भीतर कुछ नया हमको इन्वेंट नहीं करना है। विज्ञान भैरव तंत्र में भगवान शिव की जो दृष्टि है वो चरित्र बदलने की नहीं है, चित्त को बदलने की है। बाहर अपने व्यवहार को परिवर्तित नहीं करना है, भीतर जागरण पैदा करना है। उस जागरण में बाहर का आचरण अपने आप बदल जाएगा, सब कुछ पुण्य से भर जाएगा, पाप अपने आप विदा हो जाएँगे। हमें कोशिश नहीं करनी है, हमें सिर्फ एक ही चीज साधनी है, इन 112 विधियों के माध्यम से हम भीतर और जागें और जागें और जागें, तब हम पाएँगे हमारा अंतःकरण सत्यम शिवम सुंदरम से ओतप्रोत है। वहां शांति, प्रीति, मुक्ति की अनुभूति हो रही है, वहां सच्चिदानंद विराजमान है। परमानंद में हम डूब जाएँगे, हमारा सारा जीवन दिव्य हो जाएगा। तो भगवान शिव अन्य धर्मगुरुओं की तरह कोई नियम नहीं देते, कोई आदेश नहीं देते कि ये मत करो कि वो मत करो, डूज एंड डोंट्स और आचरण और चरित्र और व्यवहार कैसा होना चाहिए, नहीं, वो सब वे नहीं सिखाते और ना ही पूजा पाठ सिखाते, ना शास्त्रों का दार्शनिक चिंतन मनन सिखाते, ना ही त्याग सिखाते, नहीं, इन सबसे कोई लेना देना ही नहीं है। बड़ी सरल सरल सी छोटी छोटी विधियां हैं जिन्हें कोई भी व्यक्ति कहीं भी उपयोग कर सकता है। इसलिए भगवान शिव की दृष्टि अन्य दार्शनिक सिद्धांतों से और धार्मिक परंपराओं से बिल्कुल भिन्न है। और निश्चित रूप से जैसा कि हम देखते हैं कि करीब करीब आधी से ज्यादा दुनिया नास्तिक हो चुकी है, अब भगवान शिव का समय आने वाला है। अच्छा हुआ लोग ज्यादा बुद्धिजीवी हुए हैं, ज्यादा संदेहशील हुए हैं, ज्यादा खोजबीन वाले हुए हैं, वैज्ञानिक चिंतन मनन वाले हुए हैं। भगवान शिव की बात भविष्य की बात है। तो एक बहुत ही आशावादी दृष्टि से भगवान शिव की दृष्टि को मैं देखता हूं, समझता हूं, और ओशो ने जिस ढंग से प्रस्तुत किया है भगवान शिव की दृष्टि को, वह बिल्कुल ही एक नई घटना है। आज तक इन 112 विधियों पर कभी किसी ने विस्तार से नहीं बताया था, किसी ने नहीं समझाया था। लगभग यह ग्रंथ बिल्कुल उपेक्षित है। हम बड़े-बड़े पंडित पुरोहितों से भी अगर पूछें विज्ञान भैरव तंत्र के बारे में, वो कहेंगे इसका तो हमने नाम ही नहीं सुना, क्योंकि इसमें कोई दार्शनिक सिद्धांत नहीं है, कोई वाद विवाद करने लायक बात ही नहीं है, कोई चिंतन मनन वाली बात ही नहीं है, सीधी प्रयोग करने की बात है। करो और जानो।
मानने का सवाल ही नहीं है। इसलिए भगवान शिव की दृष्टि अत्यंत प्राचीनतम होते हुए भी नवीनतम है और आने वाला युग भगवान शिव का युग होगा।
प्रणामा, आपसे विनती है कि आज हमें कुछ ऐसा ध्यान करवाएँ जिससे भगवान शिव जैसी अलौकिक अंतर्दृष्टि पैदा हो सके।
आज के ध्यान की शुरुआत करूँगी तो उसका पहला चरण होगा ताली बजाते हुए भावपूर्ण कीर्तन। क्योंकि जब हम भावपूर्ण कीर्तन करते हैं, ताली बजाते हैं, तो हमारी ऊर्जा हृदय पर आ जाती है। और उसके बाद दूसरा जो चरण है, अपलक हमें एक स्पाइरल हम दिखाएँगे, उसे उस पर त्राटक करना है, फोकस करके ब्लिंक नहीं करना आइज को, अपलक एक टक देखना है, ताकि अब ऊर्जा जब हम अपलक देखते हैं तो हमारी ऊर्जा जो है शिव नेत्र पर आ जाए। और तीसरा जो अंतिम मिनट है, उसमें हम अंतिम मिनट में बिना संगीत के त्राटक करेंगे। कोई संगीत नहीं होगा, साइलेंस होगी। उस साइलेंस में हम लगातार एक टक देखते रहेंगे, त्राटक चलता रहेगा और देखने वाले का स्मरण, दृष्टा का स्मरण और साक्षी का अनुभव हमें होगा। आंख बंद हो जाएंगी, शिथिल हो जाएंगी और शांत होकर अपने भीतर अंतर्दर्शन करना करेंगे, हम अपने स्वरूप को जानेंगे। तो आइए हम ध्यान की शुरुआत करते हैं। कीर्तन करेंगे, भावपूर्ण कीर्तन, ताली बजाते हुए।
आइए अब स्पाइरल पर एक टक त्राटक करेंगे। आप अलग बिंदु में एक टक देखते रहे। देखने वाले का भी स्मरण रखें। सारी ऊर्जा दोनों भौहों के बीचों बीच इकट्ठी हो गई है। शिव नेत्र पर एक मीठा मीठा भारीपन अनुभव हो रहा है। गर्माहट का एहसास हो रहा है। सारी ऊर्जा तीसरे नेत्र पर इकट्ठी हो गई है। आँखें बंद कर लीजिए।
शिथिल हो जाइए, शांत होकर बैठ जाइए। और अंतर्दर्शन, बंद आँखों से दोनों भौहों के बीचों बीच गौर से देखिए। एक गहराई दिखाई देगी, एक बिंदु दिखाई देगा। और दूर और दूर बंद आँखों से देखें उसे। भीतर एक गहराई प्रकट होने लगी है। इस गहराई में धीमा धीमा मध्यम मध्यम एक प्रकाश मौजूद है। देखने वाले का स्मरण सदा रहे। कौन है जो इस गहराई को देख रहा है, इस प्रकाश का अनुभव कर रहा है? अद्भुत शांति के लोक में प्रवेश हो गया। भीतर एक दिव्यता प्रकट हो गई, पवित्रता का अनुभव। इस निराकार में डूबते जा रहे हैं। यही निराकार हमारे भीतर मौजूद शिव स्वरूप है। गूंजता हुआ नाद और ये हमारा फॉर्मलेसनेस, निराकार विराटता, इसे देखते देखते सब थम गया, ठहर गया।
शिव के डमरू की ध्वनि गूंज रही है। भगवान शिव के चाँद रूपी प्रकाश का अनुभव हो रहा है। एक खुमारी सी लग गई है। मीठा मीठा नशा, ऐसा नशा जिसमें पूरी जागरूकता है और पूरा रिलैक्सेशन है। अब दो चार गहरी गहरी साँसें दोनों हाथों को आपस में रगड़ें और चेहरे पर फेरें। अब धीरे धीरे आँखें खोलें।
इस प्रयोग को आप कल के दिन भी ज़रूर करिए और इसे करीब करीब तीन महीने तक दोहराएँगे तो जीवन रूपांतरित हो जाएगा। जय ओशो। ओम नमः शिवाय।
ओम नमो शिवाय। जय ओशो।